Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर से हम शुरुआत करने जा रहे हैं एक नई प्लेलिस्ट की, यानी कि एक नई वीडियो लेक्चर सीरीज की, जिसमें हम एक सब्जेक्ट को, जो कि एक माइनर लॉ है छत्तीसगढ़ लॉ में, उसको हम पढ़ के इस वीडियो लेक्चर सीरीज में खत्म करेंगे। शुरुआत करते हैं टॉपिक की और समझने की कोशिश करते हैं कि हम किस टॉपिक को शुरू करने जा रहे हैं। बात जरा एग्जांपल से शुरू करते हैं। हम आमतौर पे देखते हैं कि हमारे फ्रेंड सर्कल जो गोवा से घूम के आता है वो बोलता है कि गोवा में शराब सस्ती थी लेकिन छत्तीसगढ़ में महंगी है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई हमने हरियाणा से शराब खरीदी तो वहां सस्ती थी, यहाँ पे महंगी है। कुछ लोग कहते हैं कि बंगाल में सस्ती थी, यहाँ महंगी है। कुछ लोग बोलते हैं कि ये वाली शराब का ब्रांड छत्तीसगढ़ में महंगा है लेकिन एमपी में सस्ता है, एमपी में ये वाली महंगी है, छत्तीसगढ़ में ये वाली सस्ती है। कुछ लोग कहते हैं एक पर्टिकुलर शराब है जो हमारी केवल छत्तीसगढ़ में मिलती है लेकिन वो उत्तर प्रदेश में नहीं मिलती। कुछ है जो सिर्फ उत्तर प्रदेश में मिलती है लेकिन छत्तीसगढ़ में नहीं मिलती। ये सारी चीजें डिसाइड कर कौन रहा है? क्योंकि आईपीसी में इसके बारे में कोई जिक्र नहीं है, सीपीसी में नहीं है, सीआरपीसी में नहीं है। ये सब चीजें डिसाइड कहां से हो रही है, कौन सा इसका डिपार्टमेंट है, कौन सा इसका एक्ट है? क्योंकि हमारी कंट्री में जो भी कुछ रेगुलेट हो रहा है वो किसी ना किसी एक्ट या लॉ के तहत ही हो रहा है। तो इन सब सारे सवालों का जवाब आपको मिलेगा इस वीडियो लेक्चर सीरीज में, क्योंकि हम डील करने वाले हैं chhattisgarh excise act 1915, जो कि Hindi में कहलाता है छत्तीसगढ़ आबकारी अधिनियम 1915। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब यह है कि सभी स्टेट्स के पास उनका एक excise act होता है, वैसे ही छत्तीसगढ़ का अपना एक excise act है और यही डील करता है इन सारी चीजों को कि छत्तीसगढ़ में कौन सी शराब इंपोर्ट होगी, कौन सी एक्सपोर्ट होगी, उसके ऊपर कितनी ड्यूटी लगेगी, उसके ऊपर कितने टैक्सेस लगेंगे, जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्लांट बनाए जाएंगे वो कहां बनाए जाएंगे और उनके ऊपर कितनी पेनाल्टी लगनी है, लाइसेंस किसको दिया जाएगा, किसको नहीं दिया जाएगा, लाइसेंस कब कैंसिल हो सकता है, लाइसेंस कब रिवोक किया जा सकता है, इन सब चीजों के बारे में excise act में जिक्र किया जाता है। अब जरा शब्द को तोड़ने की अगर कोशिश करें तो आबकारी अधिनियम Hindi में पढ़ने से तो समझ में आ जाता है कि ये किस चीज को डील करता है, लेकिन जब हम इंग्लिश में इसको excise act के रूप में डील करते हैं तो हम जरा कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज क्यों हो जाते हैं? कंफ्यूज इसलिए हो जाते हैं क्योंकि एक्साइज काफी ज्यादा मैच करता है एक्सरसाइज से और दोनों शब्द का आपस में कोई लेना देना नहीं है। तो आपका डाउट मैं यहीं से क्लियर करने की शुरुआत करता हूं कि excise act का एक्सरसाइज से कोई लेना देना नहीं है। एक्साइज एक अलग शब्द है इंग्लिश डिक्शनरी का, जिसका मतलब होता है एल्कोहल, इंटॉक्सिकेंट, इन सब चीजों को डील करता है ये। अब जरा हम वीडियो की शुरुआत करें और समझने की कोशिश करें तो एक फोटो आपको यहां लगी दिख रही होगी जिन जिनसे आप में से बहुत सारे लोग शायद रिलेट कर गए होंगे। ऐसे बहुत से लोग होंगे जो एक्सपीरियंस होंगे और उनमें से कई ब्रांड्स को वो पहचान चुके होंगे। तो मैं उनको यही बताना चाहता हूं कि इंटॉक्सिकेंट ड्रग क्या होता है, शराब क्या होती है, इस एक्ट में किन किन चीजों को डील किया जाता है, वो हम आगे के वीडियोज में डील करने वाले हैं। अभी कॉन्टेक्स्ट बनाने के लिए आप बस इतना समझ लीजिए कि हम जिस चीज को डील करने वाले हैं वो है शराब। और अभी आप अपने दिमाग में यह बनाइए कि हम इस एक्ट में केवल शराब के ऊपर चर्चा करने वाले हैं कि शराब कहां से आई, कहां गई, किसने बनाई, किसने बेचा, किसी ने कुछ गलत किया तो उसको सजा कितनी मिलेगी और किसी ने अगर कुछ सही किया तो उसको किन किन डोमेन पे सही माना जाएगा।
ठीक है सर, ये बात तो हुई कि हमने excise act का एक छोटा सा इंट्रो लिया। अब हम इस वीडियो लेक्चर सीरीज में क्या कवर करने वाले हैं, तो मैं अभी के वीडियो के बारे में अगर आपको बताऊं तो इस वीडियो में हम एक इंट्रोडक्शन लेंगे, यानी कि chhattisgarh excise act है क्या, उससे रिलेटेड कुछ फैक्चुअल नंबर्स अगर हमारे पास है तो उनको डील करेंगे और साथ ही साथ सेक्शन वन तक पढ़ाई करेंगे। अगले जो वीडियो आने, आने वाले हैं उसमें हम सेक्शन टू से शुरू करके इस पूरे एक्ट को खत्म करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर सीरीज की। पहला वीडियो ये होने जा रहा है, किसका है सर ये वीडियो? ये होने वाला है excise act 1915, यानी कि chhattisgarh excise act 1915, जो कि Hindi में कहलाता है छत्तीसगढ़ आबकारी अधिनियम 1915। ठीक है सर, अब जैसा कि हमारे सभी वीडियो लेक्चर्स का एक हाईलाइटिंग पॉइंट होता है कि हम कभी भी अपने वीडियो लेक्चर को बिना स्क्रैच से शुरुआत किए शुरू नहीं करते हैं। सबसे पहले जरूरी है कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना, और कॉन्सेप्ट क्या कहता है, सबसे पहले गूगल पे जाके ढूंढते हैं सर कि एक्साइज का मतलब क्या है। एक्साइज का मतलब यहां पे लिखा हुआ है कोई एक ऐसा टैक्स जो किसी गुड्स के ऊपर लगाया जाए, जो कि अल्कोहल हो सकता है, सिगरेट हो सकता है, पेट्रोल हो सकता है, जो कि नेशनल या स्टेट गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट लगा सकती है। आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो कोई ऐसा टैक्स जो किसी कमोडिटी के ऊपर लगाया गया हो या किसी गुड्स के ऊपर, किसी सामान के ऊपर लगाया गया हो, जो स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों लगा सकती है। और वो सामान किस टाइप का हो सकता है, वो पेट्रोलियम हो सकता है, वो अल्कोहल हो सकता है, वो आपका टोबैको हो सकता है, इस तरह के प्रोडक्ट्स हो सकते हैं। अब यहां पे आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये एक ब्रॉड डेफिनेशन है। हमारा एक्ट इनमें से कौन-कौन सी चीजों को डील करता है वो हम आगे देखने वाले हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे दूसरी डेफिनेशन भी देख लेते हैं। ये गवर्नमेंट टैक्स है, इसका मतलब केवल सरकार इसको लगाती है। अब वो राज्य की सरकार लगा रही है कि केंद्र की, उसको हम देखते चलेंगे। सर्टेन गुड्स मतलब कि कुछ स्पेसिफिक गुड्स के ऊपर लग रहा है जो कि प्रोड्यूस किए जा रहे हैं स्टेट में, या तो वो स्टेट के अंदर ही बन रहे हैं और बिक रहे हैं, या तो वो बाहर से मंगाए जा रहे हैं और फिर स्टेट के अंदर बेचे जा रहे हैं। Hindi में क्या लिखा हुआ है? Hindi में लिखा हुआ है सरकार द्वारा देश के भीतर कुछ वस्तुओं के उत्पादन और बिक्री के लगाया गया कर। ये Hindi में लिखा हुआ है कर, और यही है टैक्स, यानी कि इसी टैक्स के बारे में चर्चा हो रही है। तो एक कॉन्सेप्ट अगर बिल्ड करने की कोशिश करें तो ये हमें और कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना बता रहा है कि ये एक ऐसा एक्ट है जो कि डील करता है मादक पदार्थों पे, यानी कि इंटॉक्सिकेंट्स, अल्कोहल हो सकता है, पेट्रोलियम हो सकता है, टोबैको हो सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इस टाइप के गुड्स के ऊपर लगाए गए टैक्सेस और उनके और उनको रेगुलेट कैसे किया जाएगा उस स्टेट के अंदर, उसके बारे में ये एक्ट डील करता है। अभी के लिए हम कॉन्सेप्ट को यहीं पे छोड़ते हैं और आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अब इस excise act को हमारे लिए पढ़ना जरूरी क्यों है सर? इस excise act को पढ़ना जरूरी इसलिए है क्योंकि आपके स्टेट में जो वेलफेयर आ रहा है, आपके स्टेट में जो मॉनेटरी चार्ज आ रहा है ना, जो पैसा आपका स्टेट कमा रहा है, उसमें एक बहुत बड़ा योगदान है एक्साइज का। क्योंकि आपको पता होगा, आपके फ्रेंड सर्कल को भी पता होगा कि आप में से कितने ऐसे लोग होंगे जो पीने के बहुत ज्यादा शौकीन होंगे। भाई न्यू ईयर की शुरुआत बिना दो जाम के हुई नहीं होगी। तो ऐसे लोगों के लिए जब वो लोग बहुत ज्यादा खरीदते हैं तो सरकार उससे हेवीली टैक्स को वसूलता है और अपने जो बैंक अकाउंट है उसको भरता है ताकि आप लोगों का वेलफेयर किया जा सके। और उसी के एक नंबर को मैं यहाँ कोट करना चाहूंगा, ये नंबर है 2021 और 22 का, यानी कि 2021 और 22 के फाइनेंशियल ईयर में छत्तीसगढ़ का एक्सपेक्टेड जो कलेक्शन था, यानी कि छत्तीसगढ़ स्टेट ने, इकलौते छत्तीसगढ़ स्टेट ने जो कलेक्शन किया एक्साइज रेवेन्यू से। एक्साइज रेवेन्यू मतलब ये जो शराब और जो इंटॉक्सिकेंट्स हैं, ऐसे प्रोडक्ट्स को बेच के उनसे जो टैक्स से कमाई करी छत्तीसगढ़ स्टेट ने, वो कितनी थी? रुपीज 5500 करोड़, यानी कि साढ़े पांच हजार करोड़ केवल एक्साइज रेवेन्यू से कमाया था स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़ ने। इसीलिए इस एक्ट को पढ़ना बहुत जरूरी है और इसीलिए स्टेट के लिए बहुत ज्यादा मैटर करता है, क्योंकि ये रेवेन्यू के पार्ट से ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और हमने एक साइड केवल रेवेन्यू का देखा, एक दूसरा साइड भी है इसमें। वो साइड कौन सा है? वो साइड है सर ऑफेंसेस का। बहुत मेजर ऑफेंसेस भी इस एक्ट के अंतर्गत होते हैं, इसलिए उसको डील करना जरूरी है। और अब आपको समझ में आया होगा कि क्यों आप लोग जो सिविल जज बनना चाहते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस एक्ट को पढ़ना, क्योंकि आप सरकार के फर्स्ट हैंड पीपल हैं जो डील करने वाले हैं लोगों को, और आपको इस एक्ट की नॉलेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आपके कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अब आप में से बहुत सारे बच्चे ये बात समझ गए होंगे कि ये chhattisgarh excise act है, इसका मतलब ये स्टेट का एक्ट है, ये केवल छत्तीसगढ़ पे लागू होता है। अब कई बच्चों को यहां से कंफ्यूजन होगा कि सर एक तो छत्तीसगढ़ का excise act है, लेकिन एक सेंट्रल excise act भी है। सर हमें पता है, हमने देखा है, आप बिल्कुल भी गलत नहीं है, आप एकदम सही हैं, एक सेंट्रल का भी excise act एग्जिस्ट करता है। और इन दोनों के बीच का फर्क क्या है ताकि आप आगे एग्जाम में कंफ्यूज ना हो, और अगर आपने एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया और आप इंटरव्यू तक गए तो वहां अगर आपसे कोई पूछ ले तो आप कंफ्यूज ना हो, तो उस कंफ्यूजन के आपको यहां पे हम दूर कर देते हैं। सेंट्रल excise act डील करता है अलग चीजों को और स्टेट excise act डील करता है अलग चीजों को। अगर आपसे कभी सवाल पूछा जाए कि अल्कोहल और ऐसे सब्सटेंसेस को कौन डील करता है, ये मैटर स्टेट का है कि यूनियन का, तो आपको उनको बताना है कि ये मैटर स्टेट का है। ऑल्दो एक सेंटर के पास भी excise act है जो कि अलग कमोडिटीज को डील करता है, जिसके बारे में चर्चा हमने यहां पे करी हुई है। सबसे पहले देखते हैं सेंट्रल excise act को और उसके बाद देखेंगे स्टेट excise act को। जैसा कि आपको पता है, भारत का संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का सेवेंथ शेड्यूल में तीन लिस्ट दी हुई है, लिस्ट वन, टू और three, union list, state list और कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में वो सारी चीजें हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट जिनके ऊपर डिसीजन लेती है, स्टेट लिस्ट में वो सारी चीजें हैं जिनके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट डिसीजन ले सकती है, वो उनके डोमेन की चीजें, और कॉन्करेंट लिस्ट में वो सारी चीजें हैं जिनपे दोनों स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट डिसीजन ले सकती है। अब जो हमने देखा, आपको स्टेट लिस्ट और यूनियन लिस्ट दोनों जगह पे excise act के चर्चा मिलेगा। अब जरा उसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम सेवन शेड्यूल के लिस्ट वन में देखेंगे, लिस्ट वन जो कि यूनियन को डील करता है, उसकी एटी फोर्थ एंट्री बताती है कि जो एक्साइज का मामला है वो डील करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट। वो कौन से मामलों को डील करेगी उसको समझ लीजिएगा। यहां पे लिखा हुआ है एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मतलब इन चीजों को छोड़ के, यानी कि alcoholic liquor for human consumption, यानी कि वो शराब जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बनाई जा रही है, साथ ही साथ opium, Indian hemp and other narcotic drug and narcotics. इसका मतलब आप सब इतना समझ लीजिए, नारकोटिक ड्रग्स या भांग, ऐसी चीजों का जो कल्टीवेशन किया जा रहा है, ये सब चीजें सेंटर के अंडर में नहीं आएंगी। सेंटर के अंडर में क्या आएगा? सेंटर के अंडर में आएगा आपका जो भी आपका मेडिसिन है या टॉयलेट प्रिपरेशंस के लिए आ रहा है, पेट्रोलियम है जो पेट्रोल आता है, उसके साथ ही साथ टोबैको है, ये सब सेंटर लिस्ट का मामला है, यानी कि सेंट्रल excise act उन लोगों को डील करता है। और स्टेट excise act किसको डील करता है, इसको हम तुरंत देख लेते हैं। ये लिस्ट टू में दिया हुआ है सेवन शेड्यूल के, जो कि स्टेट्स के मामलों को डील करता है। इसकी फिफ्टी एंट्री बताती है कि ये अल्कोहलिक लिकर यानी कि आप जो शराब को पी सकते हैं वो स्टेट का मैटर है, वो स्टेट उसके ऊपर टैक्सेस वसूलेगी। उसके साथ ही साथ ये ओपियम, इंडियन हेम्प यानी कि ये भांग और जो ओपियम के प्लांट्स हैं उनसे जो भांग बनाई जा रही है, ड्रग्स बनाए जा रहे हैं, ये सब स्टेट का मैटर है। तो आपको अगर फर्क समझना है तो आप तुरंत कैसे समझ सकते हैं कि सर दो तरीके से हम डिवाइड करते हैं, एक मैटर है सेंटर का, एक मैटर है स्टेट का। स्टेट जो है डील कर रही है अल्कोहल से, यानी कि जो हम पीने वाले हैं उससे, और सेंटर डील कर रही है पेट्रोलियम एक्सेट्रा से। बस इतना ही आपको पता होना चाहिए। ये एटी फोर्थ एंट्री है लिस्ट वन की, ये फिफ्टी फर्स्ट एंट्री है लिस्ट टू की। बस अगर आपको इतना पता है तो आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हम जब इसको एक्ट को शुरू करने जा रहे हैं, कॉन्सेप्ट आपका बन चुका है, तो अब हम जरा देख लेते हैं, ओवरव्यू ले लेते हैं कि हमें एक्चुअली में इस एक्ट में डील क्या करना है और क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हमें क्या पढ़ना चाहिए और हमें इस एक्ट को पढ़ने में कितना समय लगेगा, कौन कौन से चैप्टर में हमें कितना समय देना है। ठीक है सर, तो ये इसका एक इंडेक्स है जहां पे अलग अलग चैप्टर्स है। चैप्टर वन जो है वो प्रिलिमिनरी है, आज इसका एक सेक्शन हम कवर करेंगे, अगले वीडियो में अगला सेक्शन कवर होगा। चैप्टर टू जो है एस्टैब्लिशमेंट एंड कंट्रोल के बारे में बात करता है कि कौन कौन सी अथॉरिटीज एक्ट के अंदर आती हैं। चैप्टर थ्री डील करता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट एंड ट्रांसपोर्ट से, यानी कि जो शराब का आना जाना होता है स्टेट में उसके ऊपर क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, उनके बारे में चर्चा करी जाती है। चैप्टर फोर डील करता है मैन्युफैक्चर, पोजेशन एंड सेल से, यानी कि यहां पे क्या है, शराब आ जा रही है, यहां पे स्टेट के अंदर जब बनेगी तो उससे रिलेटेड क्या लॉज हैं उसके बारे में डील किया गया है। उसके बाद हमारे पास आता है चैप्टर फाइव जो कि बात करता है ड्यूटीज एंड फीस का, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ये हमें यह बताता है कि कौन कौन से टैक्सेस कहां कहां लग सकते हैं, क्या फीस इंपोज करी जाएगी, कौन फीस इंपोज कर सकता है, कैसे कर सकता है, उसके बारे में चर्चा है। उसके बाद आता है चैप्टर सेवन जो कि ऑफेंसेस एंड पेनाल्टीज का एक बार दोबारा बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारे लिए, काफी बड़ा चैप्टर है, इसमें सारे ऑफेंसेस दिए हुए हैं, किसमें कितनी पेनाल्टी होगी, और आमतौर पे बच्चों को उसी को समझने में दिक्कत होती है और हम इसको इतनी आसान तरीके से आपको समझाएंगे कि आप चुटकियों में इसको समझ जाएंगे। उसके बाद आता है हमारे पास चैप्टर सेवन ए, और ये एक ही सेक्शन है, यहां पे केवल एक सेक्शन है हमारे पास, वो सेक्शन है फोर्टी नाइन ए जो कि डील करता है एक ऑफेंस के बारे में, जो कि बहुत ही आसान है, तो बहुत ही इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है। उसके बाद detention, investigation and trial of offences, ये चैप्टर सेवन में है कि भाई कैसे डिटेन किया जाएगा, उनका ट्रायल कैसे चलेगा। इसमें काफी हद तक सीआरपीसी और आईपीसी आ जाता है, तो इसीलिए हमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली क्योंकि हम लोग इसमें मास्टर हैं। उसके बाद special provisions for scheduled areas, ये भी हमारे लिए एक चैप्टर है। और उसके बाद मिसलिनियस में कुछ अलग अलग प्रोसीजर्स या डेफिनेशंस दी हुई हैं। ये बात क्लियर हो गई कि सर हमें इंडेक्स में क्या डील करना है। अब जरा आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं प्रियम्बल को। अगर आपके पास बेयर एक्ट है तो आप उस बेयर एक्ट को खोलिए, उस बेयर एक्ट में ऊपर एक प्रियम्बल दिया होगा एक पैराग्राफ में, और उस पैराग्राफ को हमने तोड़ा और उसमें तोड़ के आपके मतलब की चीज को बाहर निकाल लिया है। वो जो प्रियम्बल है वो आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा है, इंपोर्ट। इंपोर्ट का मतलब क्या होता है, बाहर के देश से अपने देश में कुछ मंगाना। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट का मतलब होता है अपने देश से बाहर के देश में कुछ भेजना। ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट का मतलब आपके देश के थ्रू कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है। उसके बाद मैन्युफैक्चर मतलब कि अपने देश में कुछ बनाना। उसके बाद सेल, सेल का मतलब होता है अपने देश में कुछ बेचना। और पोजेशन का मतलब होता है जो आपने कहीं से खरीद के अपने पोजेशन में, अपने मालिकाना हक में रखा। तो इन सारी चीजों का यानी कि ये जो हमने देखा ये सारे के सारे एक्ट हैं। इसको अगर एक बार दोबारा समझने की कोशिश करें तो किसी भी इंसान जो एक अल्कोहलिक सब्सटेंस का, किस चीज का, इंटॉक्सिकेंट लिकर, जिसको हम सिर्फ आमतौर पे कह देते हैं लिकर, और इंटॉक्सिकेंट ड्रग जिसको हम इजी भाषा में समझ लेते हैं भांग। तो अभी के लिए हम इसको ऐसे समझते हैं कि शराब और भांग का import, export, manufacture, possession, sale और उसके साथ ही साथ ट्रांसपोर्ट, इन चीजों के लॉ को गवर्न करता है ये एक्ट। बस इससे ज्यादा इस एक्ट में और कुछ भी नहीं है। आपको सिर्फ इतना समझ लेना है कि जो शराब है और जो भांग है, इन दोनों की दोनों चीजों का जो इंपोर्ट हो रहा है, एक्सपोर्ट हो रहा है, सेल हो रहा है, पोजेशन हो रहा है, ट्रांसपोर्ट हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, इसको पूरी तरीके से गवर्न करता है excise act. यानी इस पूरे के पूरे का जो पिताजी है वो कौन है? Excise act. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब chhattisgarh excise act का एक और ब्रीफ ले लेते हैं फटाफट। इस एक्ट में चैप्टर्स कितने हैं सर? नाइन, लेकिन नाइन चैप्टर नंबर के हिसाब से है। अमेंडमेंट के बाद चैप्टर नंबर बढ़ चुके हैं। उसके बाद सेक्शंस कितने हैं? अगर आप बेयर एक्ट पे जाएंगे तो इसमें सेक्शंस होने वाले हैं 69, लेकिन फिर से ये नंबर्स वाले सेक्शंस हैं। अगर अमेंडमेंट देखेंगे A B C D E F करके तो ये नंबर आता है 99 का, यानी लगभग 100 सेक्शन का ये हमारे पास एक्ट है। और उसके बाद इसमें आते हैं दो शेड्यूल जो कि बहुत ही आमतौर पे छोटे से शेड्यूल है, और उसमें एक शेड्यूल में फॉर्म दिया हुआ है जो कि सीआरपीसी से एज it is copy कर लिया गया है। तो जब हम उसको डील करेंगे तो आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। अब जरा कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स को देख लेते हैं और इस वीडियो लेक्चर को हम खत्म करने की कोशिश करेंगे। सेक्शन वन को अगर आप देखेंगे तो वहां पे लिखा हुआ है कि ये एक्ट कहां पे है, तो ये स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़ पे एक्सटेंड है, क्योंकि ये एक लौता एक्ट है। किस चीज के लिए? छत्तीसगढ़ के लिए। ये एमपी पे इंप्लाई नहीं होगा, ये केवल छत्तीसगढ़ का एक्ट है तो छत्तीसगढ़ पे इंप्लाई होगा। ठीक है सर, तो इस एक्ट में तीन मेजर अमेंडमेंट्स हुए हैं। एक अमेंडमेंट हुआ था तीस चार दो हजार ग्यारह यानी कि तीस अप्रैल दो हजार ग्यारह। दूसरा इसमें अमेंडमेंट हुआ था पच्चीस नौ दो हजार तेरह यानी कि पच्चीस सितंबर दो हजार तेरह। और उसके बाद इक्कीस चार दो हजार बीस यानी कि रिसेंटली जो सबसे बड़ा अमेंडमेंट है, जो आपको एग्जाम में सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो ये जो लास्ट सबसे बड़ा अमेंडमेंट इसमें हुआ था वो हुआ था साल दो हजार बीस में, तारीख थी इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बीस, और ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट डेट है। ठीक है सर, ये तीन मेजर अमेंडमेंट है, ये तारीखें हमें पता होनी चाहिए। उसके बाद प्रेसिडेंट से इसको असेंट कब मिला था? इसको मिला था दस अप्रैल उन्नीस सौ पंद्रह पे, ये आपको आपकी बेयर एक्ट पे ही मिल जाएगा। उसके बाद आपको आगे क्या देखना है, ये इन्फोर्समेंट डेट क्या है इसकी, एक एक नाइनटीन फिफ्टी नाइन यानी कि एक जनवरी नाइनटीन फिफ्टी नाइन। और छत्तीसगढ़ में इसकी जो इन्फोर्समेंट डेट है वो क्या है, वो है एक ग्यारह दो हजार। अब आपका एक डाउट मैं यहीं से क्लियर कर देता हूं कि आप में से कई लोग बोलेंगे कि ये एक्ट है उन्नीस सौ पंद्रह का और छत्तीसगढ़ तो बना ही दो हज़ार में, तो यही बात आपको समझनी है कि ये एक ऐसा, ये एक पेरेंट excise act है जो कि ब्रिटिशर्स के टाइम से चल रहा था। जब स्टेट्स बनते गए तो उन्होंने इस एक्ट को एज it is adopt किया, अपने स्टेट में इन्फोर्स किया और उसमें जो भी नेसेसरी अमेंडमेंट्स थे वो करते गए। एटलीस्ट छत्तीसगढ़ में तो यही बात है, तो इसीलिए एक्ट है उन्नीस पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह का, लेकिन छत्तीसगढ़ की जो एनफोर्समेंट डेट है वो कितनी है, एक नवंबर दो हज़ार, यानी कि जिस साल छत्तीसगढ़ बना था उसी साल इसको अडॉप्ट कर लिया गया था, इसलिए अपने दिमाग में इस डाउट को भी क्लियर रखिएगा। तो ये हमारा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था इस बारे में कि हमारा chhattisgarh excise act 1915 डील किस बारे में करता है। अगर अभी भी आपके मन में कोई इंट्रोडक्शन से रिलेटेड डाउट रह गया हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उसको क्लियर कर देंगे। कल से हम शुरू करने जा रहे हैं सेक्शन टू यानी कि डेफिनेशन क्लॉज, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मजेदार है, उसको हम फटाफट समझेंगे और इस excise act को पढ़ना आगे शुरू करेंगे। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ जहां पे हम excise act को और आगे पढ़ेंगे। तब तक के लिए all the very best, keep studying and keep working hard. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर Visit करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।